नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊँगा कि jwar ki kheti mein rog, कीट लगे और उसको किस तरह से निवारण करना है, प्रबंधन कैसे करें, इस बारे में संपूर्ण जानकारी दूँगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे दबा के आप सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएँ ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, धन्यवाद करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम किसी से भी कर सकते हैं और अपने किसान भाइयों को लाभ पहुंचा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। ज्वार की फसल में अनेक कीट और रोग लगे होते हैं। फसल की उपज वृद्धि और टिकाऊपन में एक प्रमुख समस्या है। इस फसल की कीट रोग से काफ़ी नुकसान पहुंचाता है। तो किस तरह से रोकथाम करें वो मैं आपको बता देता हूँ। कीट रोकथाम यानी कि तना छेदन। इसकी गिडार या सुंडियाँ छोटे पौधे की गोफ को काट देती है, जिससे गोफ सूख जाती है। इसका प्रभाव बुआई के पंद्रह दिन बाद से आरंभ होकर फसल में भुट्टे आने के समय तक होता है। पौधे के बढ़वार के साथ ही ये तने में सुरंग सी बना लेती है और अंदर ही अंदर तने के मुलायम हिस्सों को खाती है, जिसके परिणाम स्वरूप पौधे की वृद्धि भाग की मृत्यु हो जाती है, जिसे डेड हेटर्स के नाम से जानते हैं। रोकथाम कैसे करें? इसके रोकथाम के लिए बुआई के 25 दिन बाद कार्बोफ्यूरान तीन प्रतिशत कार्बोफ्यूरान तीन प्रतिशत दानेदार कीटनाशक सात दशमलव पाँच किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से डालना चाहिए और 10 दिन के बाद दूसरा बुरकाव इसी मात्रा में पौधे की गोफ में करना चाहिए। पर्णफुदिका पायरिला, इस कीट का आक्रमण बेमौसम एवं पेड़ ज्वार में अधिक पाया जाता है। ये कीट पौधे की पत्ती का रस चूसकर नुकसान पहुंचाता है, जिससे पौधे का हरापन कम हो जाता है और पौधे सूखने लगते हैं। रोकथाम, इस कीट का नियंत्रण सामान्यतः स्वयं ही हो जाता है। अधिक आक्रमण होने पर मोनोक्रोटोफॉस मोनोक्रोटोफॉस छत्तीस डब्ल्यू एस सी कीटनाशक की एक लीटर दवा का 600 से 700 लीटर पानी में घोल बनाकर फसल में छिड़काव करना चाहिए।
तना मक्खी, ये ज्वार का एक प्रमुख कीट है। इसका प्रकोप पौधे के जवाओं के लगभग सात दिन बाद से तीस दिन तक रहता है। कीट की झिल्लियाँ उगते हुए पौधे को गोफ को काट देता है, जिससे शुरुआती अवस्था में पौधा सूख जाता है। कुछ गोफ सूख जाने के बाद भी कल्ले निकलते हैं। रोकथाम, इसकी रोकथाम के लिए कार्बोफ्यूरान तीन जी या फिर फॉरेट दस जी बुआई के समय 20 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से कुंडों में डालना चाहिए। ये कीटनाशक पौधे की जड़ द्वारा अवशोषित होकर पौधे में पहुँचता है। ऐसे पौधों को खाने के बाद गिटारें मर जाती हैं। ज्वार का मिर्च, ये देश के दक्षिण राज्य जैसे कि महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु में ज्वार की फसल को हानि पहुँचाने वाला मुख्य कीट है। ये कीट ज्वार के भुट्टे निकलते समय फसल को नुकसान पहुंचाता है। रोकथाम, इसकी रोकथाम के लिए कार्बरिल कार्बिल कार्बरिल पचास डब्ल्यू पी या फिर कार्बिल तीन डी कीटनाशक का ज्वार के भुट्टे निकलते समय जो है आपको चार से पाँच दिन के अंतराल पर दो बार छिड़काव करना है। ज्वार का माइट, ये बहुत छोटा कीड़ा होता है जो पत्ती के निचले सतह पर जाले बुनकर उन्हें अंदर रहकर पत्ती का रस चूसता है। ग्रसित पत्ती लाल रंग की हो जाती है, बाद में सूख जाती है। रोकथाम, इसकी रोकथाम अन्य कीट रोकथाम के साथ स्वतः ही हो जाती है। बालदार सुंडी, ये कीट विभिन्न फसलों को नुकसान पहुंचाती है। इस कीट के शरीर पर घने बाल होने के कारण इस कीट को बालदार सुंडी कहा जाता है। सुंडी पौधे की मुलायम पत्ती को खा जाती है, जिससे पौधा खत्म हो जाता है। रोकथाम, इस कीट की रोकथाम के लिए फोलोडोल दो प्रतिशत धूल का 25 से 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर या फिर थायोडॉन 35 ईसी का शून्य दशमलव एक प्रतिशत घोल बनाकर खड़ी फसल में छिड़काव करना चाहिए। माहू, जिसे एफिड कहते हैं, इस कीट के शिशु और वयस्क पौधे का रस चूसते रहते हैं, जिससे पौधे की पत्तियाँ किनारे से पीली नीली धारी पड़ जाती है। इस प्र, इस कीट के प्रकोप से तरल द्रव्य बनने लगता है, जिससे फसल पर फफूंद का आक्रमण होता है और प्रभा, फसल प्रभावित होती है। रोकथाम, इसकी रोकथाम के लिए मेटासिस्टाक्स 25 ईसी, मेटासिस्काक 25 ईसी की एक लीटर मात्रा प्रति हेक्टेयर की दर से 500 से 600 लीटर पानी घोल बनाकर छिड़काव करें। पक्षी, ज्वार के फ़सलों को भुट्टो लगाते समय लेकर कटाई के समय चिड़ियों से भी बहुत नुकसान पहुँचता है, इसलिए फ़सल को नुकसान से बचाने के लिए चिड़ियों के रख रखवारी करना बहुत आवश्यक है। रोग प्रबंधक, दाने या कंडम स्टम्प कहते हैं जिससे जिससे दाने फटने पर बाहर आकर फैल जाते हैं। रोकथाम कैसे करें ये बता देता हूँ। इसकी रोकथाम के लिए बीज को किसी कवकनाशी दवा जैसे कि कैप्टान या बीटावैक्स पावर से दो दशमलव पाँच प्रति किलोग्राम बीज की दर से उपचारित करके बुआई करें। अरगट, संकर ज्वार में इस रोग का प्रकोप अधिक होता है। इस बीमारी के बीजाणु हवा द्वारा फैलते हैं और बीज का प्रकोप फ़सल में फूल आने के समय होता है। रोकथाम, दोस्तों ये मनुष्य और पशुओं दोनों के लिए हानिकारक है ये रोग, तो इसकी रोकथाम कैसे करनी है वो बता देता हूँ। अरगट रोग से ग्रस्त भुट्टों को काट कर जला देना चाहिए। भुट्टे में दाना बनने की अवस्था पर थीरम शून्य दशमलव दो प्रतिशत के दो से तीन छिड़काव करके रोग को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। ज्वार का कीट, ये एक कवक जनित रोग है। इस रोग का असर पहले पौधे की निचली पत्तियों पर दिखाई पड़ता है, बाद में ऊपरी पत्ती पर फैल जाता है। रोकथाम, कीट रोग की रोकथाम के लिए रोगरोधी किस्म उगानी चाहिए तथा पौधे पर रोग के लक्षण दिखने पर डाइथेन एम पैंतालीस छः दशमलव दो प्रतिशत नामक कवककारी नाशक का 10 दिन के अंतराल पर दो बार छिड़काव करना ज़रूरी है किसान भाइयों को। जड़ विगलन, ज्वार की फ़सल में यह रोग कवक द्वारा फैलता है। ये बीमारी मिट्टी एवं बीज दोनों के द्वारा फैलता है, परंतु मिट्टी द्वारा ये बीमारी मुख्य रूप से फैलती है। फस, फ़सल में बीमारी के लक्षण बुआई के 30 से 35 दिन बाद दिखाई देते हैं। रोगग्रस्त पौधों के बढ़वार रुक जाती है, पत्तियाँ मुड़ जाती है, पुरानी पत्ती का ऊपरी भाग पीला पड़ जाता है। रोकथाम, इस रोग की रोकथाम के लिए बीजों को बोने से पूर्व किसी कवकनाशी रसायन जैसे कि थीरम या कैप्टान दो दशमलव पाँच ग्राम प्रति किलो बीज की दर से बीज को उपचारित करें। मृदु रोमिल आसिता, इस ये रोग लक्षण पौधे के ऊपर ही नई पत्तियों पर दिखाई देते हैं, जिससे पत्ती की निचली सतह पर सफ़ेद रंग का चूर्ण जम जाता है। रोकथाम। रोग की रोकथाम के लिए रोग रोधी प्रजाति उगानी चाहिए। रोगग्रस्त पौधों को उखाड़ कर जला देना चाहिए। बीज की बुआई से पूर्व एप्रॉन पैंतीस या एस डी या फिर रिडोमिल एम जेड बहत्तर से दो दशमलव पाँच ग्राम प्रति लीटर दो दशमलव पाँच ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से बीज को उपचारित करना चाहिए तथा फ़सल पर रेडोमिल शून्य दशमलव एक प्रतिशत का छिड़काव करना चाहिए। तना विगलन। इस रोग का प्रकोप तमिलनाडु, महाराष्ट्र के रबी में उगाए जाने वाले ज्वार पर पड़ता है। यदि रोग का आक्रमण छोटी अवस्था में है तो पौधे सूख जाते हैं। बड़े पौधों पर इसका प्रभाव होते ही भुट्टे छोटे हो जाते हैं। समय से पहले पक जाते हैं तथा तना कमज़ोर एवं खोखला हो जाता है। रोकथाम। इसके प्रभावी नियंत्रण के लिए फ़सल चक्र व अन्य फसलीकरण प्रणाली अपनानी चाहिए। फ़सल में नाइट्रोजन का कम प्रयोग करना चाहिए। भूमि में नमी संरक्षण की विधि अपनाना चाहिए। इस तरह से आप रोकथाम कर सकते हैं jwar ki kheti में। किसान भाइयों, एक बात और कहना चाहूँगा, जैसी कोई रोग दिखे आप नज़दीक में किसी भी कृषि संस्थान में जाइए और विशेषज्ञों से राय लें और फिर उसके बाद दवाई का छिड़काव करें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हो, ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हो, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाएँ। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी। इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बागड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।